ये इंटरनल स्ट्रक्चर्स होंगे। अब देखिए इसमें होता क्या है कि जो फोर कैंडल्स हैं, बेसिकली आप ये समझ करके चलो कि more than two, more than two candles, ये दो कैंडल्स जो बन गए तो सिंपल से कैंडल्स हैं। अब इन दो कैंडल्स के बन जाने के बाद में जितनी भी कैंडल्स हैं, देखिए या तो वो चार से कम होंगी चलेगा, चार से ज़्यादा होंगी तो भी चलेगा। एक स्पेसिफिक सेंटर टेबल अगर हमने रख दी है तो वो फोर की है। वन प्लस टू में एक्चुअली क्या होता है, वन प्लस टू का हम बार बार जिक्र नहीं करेंगे क्योंकि अभी वो हमने आपको पढ़ा ही नहीं है, तो हो सकता है उससे आप हो जाओ कंफ्यूज। तो वन प्लस टू जब होगी तब होगी। इसमें देखिए क्या करेंगे ना, कोई भी कैंडल अपनी रेंज के अंदर छिपी हुई है, बार बार प्राइस के अंदर को मूवमेंट्स तो हो रहे हैं बट प्राइस उस रेंज को ब्रेक नहीं कर पा रहा है और यहाँ से सपोर्ट ले रही है अपसाइड की तरफ। चार से कम अगर तीन कैंडल्स बन रही हैं तो वो भी हम कंसिडर कर लेंगे। और अगर सबसे ज़्यादा पावरफुल ये तब होती है जबकि चार कैंडल्स फॉर्म हो जाए। अब पांचवी कैंडल्स जब बनने लगे, इसका मतलब ले, लेकर के हम लोग ये चलते हैं, ये पूरे वीक की कैंडल्स होती हैं। चार कैंडल्स आप ये ले लोगे और एक कैंडल ये वाली। तो इस कैंडल, ये जो बड़ी वाली कैंडल है, इस कैंडल के बन जाने के बाद के जो स्ट्रक्चर्स होंगे, ज़रूरी नहीं है अगर हम वन वीक आपसे बोल रहे हैं तो पूरा मंडे से लेकर के फ्राइडे तक के सेशंस नहीं हो सकता है। ये वाली फ्राइडे की कैंडल हो और ये अपनी थर्सडे की कैंडल हो। इसके बाद की भी जो लाइन हम ड्रॉ कर देंगे ना फ्राइडे की कैंडल के हाई को, तो भी एक वीकली कैंडल ही बन जाती है क्योंकि लोअर टाइम फ्रेम के ऊपर आप वीकली टाइम फ्रेम पर आओगे तो कुछ, कुछ भी नहीं मिलेगा। बट ऐसे देखोगे तो पूरा वीक यहाँ पर हमें मिलता है, पूरे वीक का एक टाइम फ्रेम मिलता है जो कि डिफरेंट, डिफरेंट होगा हमारा वीकली टाइम फ्रेम से, लेकिन कारगर ये बहुत होगा। अब इसके बहुत एग्जांपल हम आपको दिखाएंगे। एक, दो, तीन, चार और एक ये कैंडल, ये टोटल मिला करके हो जाती है पूरी पांच कैंडल और इसके अंदर चार कैंडल्स ही आती हैं। किसी भी मदर कैंडल के फॉर्मेट को ये एडवांस बना देती है। ये चारों candles, four advanced mother candles, हम लोग इसे एडवांस्ड मदर कैंडल बोल सकते हैं। एडवांस इन द सेंस के स्ट्रॉन्ग फॉर्मेशंस, स्ट्रॉन्ग फॉर्मेशंस बनती हैं, अब स्ट्रॉन्ग स्ट्रक्चर्स फॉर्म होते हैं। इतना हो जाने के बाद में ज़रूरी नहीं है ये चार कैंडल्स बन गई, अब यहाँ पर पांचवी कैंडल तुरंत आपका ब्रेकआउट दिखाई दे। हो सकता है चार दिन, पाँच दिन, छः दिन, सात दिन प्राइस आपका उस रेंज के अंदर ही रुका रहा है। इन पांच कैंडल्स के बन जाने के बाद हमारा एक स्ट्रक्चर यहाँ पर जो निकल के आता है, एक पॉइंट ऑफ एक्शन आ जाए आगे। अब ये पॉइंट ऑफ एक्शन कैसा है, अप साइड में हमारा रेजिस्टेंस और लो साइड पर हमारा बन जाता है सपोर्ट एरिया, ठीक है। अप साइड में रेजिस्टेंस और डाउन साइड का हमारा ये सपोर्ट है। अच्छा, एक थ्योरी जो कि ये कहती है कि सपोर्ट बिकम रेजिस्टेंस और इसके वाइस वर्सा रेजिस्टेंस। ये क्यों हमने लिखा, क्योंकि ये वाले जो रेजिस्टेंस है ये कभी भी आपका सपोर्ट में और नीचे का जो एरिया है ये सपोर्ट एरिया कभी भी रेजिस्टेंस में कन्वर्ट होता है, कभी भी हो सकता है। इन लेवल्स का हम लोग यूज कैसे करेंगे, क्या यूज है इसका। यहाँ पर बेसिकली नियम के अकॉर्डिंग, जो रूल्स के अकॉर्डिंग हमारे जो एरियाज होंगे ट्रेड करने के लिए, या तो वो ये वाले होंगे या तो फिर ये वाले। हम लोग डाउन साइड के एरिया से, क्योंकि बीच का जितना भी एरिया है ये नॉन ट्रेडेबल जोन है, ये वाला जोन, ये नॉन ट्रेडेबल पॉइंट है। तो ट्रेडेबल एरिया कौन सा है? जहां पर ये हमने एरोज क्लिक किए हैं। यहीं से हम लोग बाई या फिर सेल, या फिर इसी जगह से हम लोग सेल या फिर बाई देखेंगे। तरीके क्या होंगे, किस तरह से बाई करेंगे, मैंडेटरी क्या है, सबसे ज़रूरी चीज़ क्या है कि अभी बाई करें या सेल करें, इस चीज़ को दरकिनार करना होगा। हम उसको अवॉइड करेंगे अभी के लिए कि हमें ट्रेड नहीं करना है इसके ऊपर। अभी ट्रेड नहीं करना है तो यहाँ पर हमें करना, करना क्या है, करेंगे क्या। कई सारी फॉर्मेशंस हैं, जैसे कि ब-, ब-, अ, अभी आप लोगों को पढ़ाई तो नहीं है, लेकिन ब-, जैसे आपकी बुलिश बेरिश कॉन्टिन्यूएशंस हो गए या जितनी भी फॉर्मेशंस हम आगे चल करके पढ़ाएंगे। डेली टाइम फ्रेम पर मार्किंग करने के लिए ज़रूरी है कि जिस लाइन से हमें ट्रेड एग्जीक्यूट करना है, एक्चुअली उस लाइन के पास में हो रहे price action की हमें थोड़ी बहुत समझ हो। थोड़ी बहुत समझ से हमारा क्या मतलब है कि एक ये जोन बना, ये मेरा एक ये एरिया बन गया या एक ये वाला एरिया। अब ये देखिए मार्केट चल रही हो, सबसे बड़ी सबसे सबसे इंपॉर्टेंट जो कंडीशन है वो मार्केट चल रही हो, सबसे इंपॉर्टेंट कंडीशन है ये। Running market, during the running market हमें ये देखना होता है कि प्राइस जब इस जगह पर आया तो लोअर टाइम फ्रेम पर उसने किस तरह से रिएक्ट, यहाँ पर क्या हुआ, मार्केट ने किस तरह के मूवमेंट दिखाए, या जो कैंडल्स में जिस तरह की स्पार्कनेस हुई उसने किस तरह की स्पार्कनेस दिखाई, यहाँ पर इस एक जगह पर कैसी स्पार्कनेस दिखाई, फॉर्मेशंस किस तरह की बनी, यहाँ पर किस तरह की फॉर्मेशंस बनी। लोअर टाइम फ्रेम पर जितनी भी फॉर्मेशंस हैं अपनी, उन फॉर्मेशंस में देखोगे सबसे ज़्यादा फॉर्मेशन जो लोअर टाइम फ्रेम की है अक्सर आपको स्विंग के पास में देखने को मिलेंगी, वो प्री डिफाइंड फॉर्मेशन होंगी अपनी। अब उन फॉर्मेशंस को हम लोग ज़्यादातर क्या, क्या करते हैं ना, इस जगह पर देखते हैं, इन बिटवीन नहीं। ये जो नॉन ट्रेडेबल जोन है ना, यहाँ पर नहीं देखेंगे, हमें देखना है बिल्कुल अपने पॉइंट ऑफ एक्शन पर, ये जहाँ पर ये एरो है ना बिल्कुल इस जगह पर, तो लोअर टाइम फ्रेम की जितनी फॉर्मेशन होंगी वो धीरे धीरे करके क्लियर होंगी। अभी के लिए ये हम क्यों बार बार ये क्यों हम बोल रहे हैं ये लोअर टाइम फ्रेम की जितनी फॉर्मेशन वगैरह हैं, क्योंकि अभी के लिए जरूरी है आप लोग इस जोन पर बहुत अच्छी तरह से प्रैक्टिस करो, इसे पॉइंट पर बहुत अच्छी तरह से देखो कि मूवमेंट्स कैसे हो रहे हैं। जैसे फॉर एग्जांपल हम आपको ओपी पर देखिए फोर आवर का टाइम फ्रेम है, यहाँ पर एक एरिया जैसे ये वाला मार्क है, ये है ना, ये बड़ी सी कैंडल हमने मार्क कर ली, वॉल्यूम इतना नहीं देखना है, एक दो तीन चार, ये चार कैंडल्स बन गई। अब इसके बाद में चाहे जितनी कैंडल्स बने, दस पंद्रह बीस पच्चीस जितनी बने बने, हमें मतलब नहीं है। हमें अब मतलब है अपनी इस वाली कैंडल से। जैसे ही प्राइस इस जगह पर आया हमें रेडी हो जाना है। अब ये नॉन ट्रेडेबल जोन में है, अब कुछ नहीं करना है हमको। अगेन जब प्राइस हमारा सपोर्ट पॉइंट पर आएगा ना, अब हमें वेट करना है कि प्राइस इस एक जगह पर आए एंड यहाँ से इसके मूवमेंट्स हो। आप लोअर टाइम फ्रेम पर आओगे फिफ्टी मिनट्स के टाइम फ्रेम पर, तो यहाँ पर देखो आपको बहुत अच्छे स्ट्रक्चर्स देखने को मिलेंगे। ये काम स्टॉक के अंदर जब हम लोग करेंगे तो डेली और फाइव मिनट पर आएंगे। ओपी वगैरह स्क्रिप्ट्स के अंदर जब देख रहे हैं तो हायर टाइम फ्रेम के लिए यहाँ पर फोर आवर और लोअर टाइम फ्रेम पर फिफ्टी मिनट्स को देखते हैं। यहाँ पर देखो किसी भी तरह से जितनी भी एनालिसिस है ना लोअर टाइम फ्रेम की, इस एक जगह से करो। हम ये बोल रहे हैं बार बार आपसे कि डी जो हायर टाइम फ्रेम का जो आपका एरिया निकलेगा, हायर टाइम फ्रेम का जो पॉइंट ऑफ एक्शन निकलेगा, उस पॉइंट ऑफ एक्शन पर जब मार्केट आपकी वापस से आए, यहाँ पर आए, तो उसके स्ट्रक्चर्स कैसे बनेंगे, किस तरह के स्ट्रक्चर्स होंगे। अब यहाँ पर देखो जैसे स्विंग फॉर्म हो रहा है, ये स्विंग लगा, स्विंग स्विंग स्विंग। अब आप इसके ऊपर नजर डालोगे तो ये समझ में आएगा कि जितने भी स्विंग्स हैं ये प्रोटेक्ट हो रहे हैं, ये प्रोटेक्ट हो रहे हैं। देख रहे हैं ना, मार्केट प्रीवियस स्विंग को प्रोटेक्ट कर रही है, यहाँ से, यहाँ से और यहाँ से। और जो इसका लो पॉइंट है वो ब्रेक हो रहा है। यहाँ पर देखिए ब्रेक हुआ, ये एक रिट्रेसमेंट। लोअर टाइम फ्रेम पर ये जो छोटे-छोटे स्विंग्स फॉर्म होते हैं दर्शाते हैं कि हायर टाइम अप साइड की तरफ जाने के चांसेस इसके कम है, क्योंकि प्राइस को अगर अप साइड की तरफ जाना तो ये तो ये, या तो ये अपने स्विंग्स ब्रेक करे या तो फिर रेजिस्टेंस ही ब्रेक करे, लेकिन यहाँ पर तो कुछ भी नहीं हो रहा है। तो ये अप साइड में जाने के तो मूवमेंट्स हमें कम ही लग रहे हैं, या फिर अप साइड में जाने के प्राइस एक्शंस कम लग रहे हैं। और ये हरकतें हो कहाँ पर रही हैं? उस एक जगह पर ये सारी हरकतें हो रही हैं जिसको कि हम लोग पॉइंट ऑफ एक्शन बोलते हैं, यानी कि एनालिसिस करने की एक सही जगह पर ये सारी हरकतें हो रही हैं। इन सारी चीज़ों से हमें ये समझ में आता है कि कहीं पर भी नहीं बैठ जाना है एनालिसिस करने के लिए कि ये स्विंग्स बन रहे हैं, या किसी भी कैंडल को अपने आंख बंद करके उठा लिया और वहां से आप बैठ के देखने के लिए। जैसे कि इस जूम को हम नहीं देख रहे हैं, हम यहाँ पर आ गए। अब यहाँ से आप अपनी एनालिसिस करने लग गए कि लो लोज ब्रेक हो रहे हैं, अच्छा यहाँ पर देखिए सपोर्ट बना, ये एक रेजिस्टेंस फॉर्म हो गया, या फिर यहाँ से एक रेजिस्टेंस बन गया। ये सब नहीं, इन बिटवीन किसी भी कैंडल्स को उठा लेना या रैंडमली किसी भी कैंडल को उठा करके एनालिसिस करना स्टार्ट नहीं कर देंगे। हमें ये मालूम हो कि हमें करना कहाँ पर है, हमें एनालिसिस करनी किस जगह पर है, हमें इस एक जगह पर अपनी एनालिसिस करनी है। यहाँ पर सबसे ज्यादा चांसेस रहते हैं कि आपकी एनालिसिस अगर इस जगह से आप कर रहे हो ना, तो चांसेस बहुत कम रहेंगे कि वो एनालिसिस फिर आपकी फेल हो। इससे हमको मिल जाता है पॉइंट ऑफ एक्शन। अभी इन्हीं पॉइंट ऑफ एक्शन का यूज हम लोग फिर लोअर टाइम फ्रेम पर करते हैं अपने प्राइस को पढ़ने के लिए। आपका काम क्या होगा, जब आप मार्किंग कर लोगे ना, मार्किंग कर लेने के बाद में लोअर टाइम फ्रेम पर आओ और यहाँ पर रीडिंग्स करो। प्राइस जब चल रहा हो उस बीच में मार्किंग करके चार्ट को बस देखो, समझो, ट्रेड्स एग्जीक्यूट मत करो, क्योंकि आप अडानी भी देखोगे, अडानी या इसके अलावा जितने भी स्टॉक्स वगैरह हैं, अप साइड में आप आ जाओ, जैसे आरती है, आरती में आपको एरिया मिल जाएगा। ये मार्किंग हम सब रिमूव करते पहले के, आप यहाँ डेली पर आ जाओ, आरती में काफी अच्छा एग्जाम्पल मिलेगा। यहाँ पर देखिए जैसे ये है फर्स्ट और ये सेकंड, रुकी हुई है ना मार्केट एक जगह पर, एक दो तीन चार, इन चार कैंडल्स ने हमको हमारी फॉर्मेशन दे दी। वॉल्यूम को देखना ही नहीं है, वॉल्यूम्स के ब्रेकआउट के साथ में जब हम लोग देखने लगते हैं पॉइंट ऑफ एक्शन, तो अभी हमने जैसा आपको बताया कि वन प्लस थ्री के अंदर वन प्लस थ्री सिस्टम के अकॉर्डिंग जब काम करते हैं तब वहां पर प्राइस एंड वॉल्यूम दोनों को मर्ज करते हैं। यहाँ पर तो ब-, ब-, सिर्फ प्राइस को देख रहे हैं हायर टाइम फ्रेम पर, वॉल्यूम का यूज होगा लेकिन वो लोअर टाइम फ्रेम पर हम लोग करेंगे। तो आरती में देखिए कितना अच्छा एग्जाम्पल मिल रहा है, एक बड़ी सी कैंडल हमने मार्क कर ली, अब यहाँ पर एक दो तीन चार कैंडल्स ये बन गए, अब ये बन गया आपका एक रेजिस्टेंस पॉइंट। आप देख लेना मार्केट अब जहाँ इस एक जगह पर आती है ना, तो यूँ ही नहीं चली जाएगी कि बस ब्रेक कर दिया फटाक से, रुक जाती है मार्केट, एक हर्डल उसको मिलता है, वो क्यों नहीं रुकेगी। जैसे जैसे प्राइस आपका नीचे की तरफ आएगा, अपने लेवल पर ट्रेड्स करना स्टार्ट करेगा ना, वैसे वैसे इस जगह पर वॉल्यूम्स इंक्रीज होंगे। अडानी है, अडानी में देखिए हाई मार्क कर लो, ये इस एक जगह पर और ये लो पॉइंट रुकी हुई है। देखिए उसके अंदर एक दो तीन चार, चार कैंडल्स में। अब टेक्निकली देखोगे तो ये मदर कैंडल नहीं है, क्योंकि विक के साथ ब्रेकआउट इसने दिखा दिया है, विक के साथ ब्रेकआउट हो गया है। अब वैसे अगर हम लोग आएंगे अपने ट्रेडिशनल मेथड के अकॉर्डिंग तो traditionally it's not a mother candle, but हम लोग कंसीडर करेंगे इसको दो चार पैसे, बीस पैसे, पचास पैसे से अगर कोई एक विक बन के अपसाइड की तरफ वापस से प्राइस नीचे की तरफ गिर रहा है ना, तो हम लोग इसे मदर कैंडल मानेंगे, वो काम वैसा ही करेगी, पाँच पैसे से कोई बहुत बड़ा फर्क नहीं पड़ेगा। अब ये चीज़ अगर आप किसी स्कैनर में डाल दोगे तो वो स्कैनर आपको अडानी पोर्ट ले नहीं पाएगा। ये क्या है, अंबुजा सीमेंट, अंबुजा के अंदर भी है, बिल्कुल करेंट पीरियड में दिख रहा है। देखिए हाइस, याद रखना इनको, ये सारे चार्ट्स। जब लाइव मार्केट में बैठना प्रैक्टिस करने के लिए, तब एक चीज़ देखना कि प्राइस आपका आपके इस जोन पर आए, यहाँ पर या फिर सपोर्ट एरियाज पर, एंड सपोर्ट्स पर आकर के मूवमेंट्स देखना, सिर्फ इसके सिर्फ मूवमेंट्स देखना। और देखिए आप बजाज ऑटो के अंदर भी ये शायद बना हुआ है, जितने ये देखिए सारी मार्केट मूव करते हैं, एक एक दो तीन चार प्रॉपर मिल रही हैं, चारों कैंडल्स हैं। ये जो चीज़ अभी हमने आपको बताई है और जितने स्टॉक्स पता हैं, और कहाँ गया आपका जी ओपी, ओपी जैसा स्टॉक, ये चार्ट फोर आवर में जो देखेंगे, इनका बहुत गहरा इफेक्ट पड़ता है। जब हम लोग अपनी एनालिसिस करेंगे या फिर ट्रेड एग्जीक्यूट करने जब जाएंगे ना, तो उनका बहुत गहरा इफेक्ट पड़ेगा हमारे रीडिंग्स के ऊपर। ये जो काम अभी हमने आपको बताया है ना, ये पूरे वीक करोगे, ज़्यादा कुछ नहीं है ये, ये सिर्फ डेली टाइम फ्रेम पर मार्किंग करने का मेथड है। और ये मेथड कितना कारगर है ये लाइव मार्केट में लोअर टाइम फ्रेम पर आकर के देखोगे, ठीक है ना। इसमें बेसिकली सबसे ज़्यादा बहुत सिंपल है, सिंपल सी चीज़ है, चार कैंडल, किसी भी एक कैंडल के अंदर हम लोगों को चार कैंडल्स देखनी होती हैं विदाउट वॉल्यूम्स। ब्रेकआउट हो रहे हैं नहीं हो रहे हैं, छोड़ दो उसको। सिंपली इस तरह से एक मेथड हम लोग बना करके और मार्किंग करेंगे। मार्किंग करने के बाद में सिस्टम को देख करके फिर आगे की तरफ इसकी प्रैक्टिस करेंगे। जितने भी स्क्रीनशॉट्स इसके रहेंगे वो सारे के सारे स्क्रीनशॉट आप हमको शेयर करोगे Whatsapp पर और लाइव मार्केट में करोगे। जो भी क्वेश्चन आंसर्स रहेंगे इसके वो लाइव मार्केट में फिर हम लोग डिस्कस करेंगे। इसके अलावा एक चीज़ और थी, प्रीवियस वीक में हमने काफ़ी सारा होमवर्क दिया था आप लोगों को करने के लिए, तो जो भी सबमिशंस मेरे पास हुए हैं, जितने भी होमवर्क के सबमिशंस हुए हैं और जितने प्रोजेक्ट हमने दिए थे कंप्लीट करने के लिए, कुछ कुछ स्क्रीनशॉट्स हमने आप लोगों से मांगे, तो सारे स्क्रीनशॉट्स मेरे पास आए हैं, सभी लोगों के आए हैं। आवली टाइम फ्रेम वाले भी काफ़ी अच्छे अच्छे स्क्रीनशॉट्स आए हैं, लेकिन सभी लोगों को जो भी मैसेज हमारे पास आ रहे थे उनको हम ये भी बोलते जा रहे थे कि किसमें कितनी इंप्रूवमेंट होनी भी बाकी है और किनके किनके बेहतर हैं। हमें बहुत अच्छे बिल्कुल आइडियल फॉर्मेशंस बहुत कम देखी हैं क्योंकि फर्स्ट वीक है और इस हवाली टाइम फ्रेम की प्रैक्टिस को हम लोग बंद नहीं करेंगे, उसे नेक्स्ट वीक भी कंटिन्यू करेंगे क्योंकि इसमें भी बहुत गुंजाइश है।
हम जय का बार बार एग्जाम्पल दे रहे थे, जय के चार्ट्स भी आप लोगों को फॉरवर्ड कर रहे थे, जो चार्ट्स हमें मिल रहे थे वो वाले भी चार्ट्स आप लोगों को हम फॉरवर्ड कर रहे थे। तो कोशिश करिए कि कुछ उस तरह के चार्ट्स और उस तरह के प्राइस एक्शन हमें देखने को मिले और वैसे हम लोग मार्किंग करेंगे। अभी हमने जितने आपको चार पांच स्टॉक्स बताए हैं उसको तो अपने पास आप नोट ही कर लो। इसके बाद एफ एन ओ में जितने भी स्टॉक्स आपको देख, देख मिले उनको देखिए और मार्किंग करके उसकी पहले से रख लीजिए और लाइव मार्केट में जब प्राइस देखिए कौन सा स्टॉक है जो कि आपके पॉइंट ऑफ एक्शन के पास में ट्रेड कर रहा है। और जैसे प्राइस यहाँ पर है आप देख लेना, यहाँ पर जिस तरह की मूव मार्केट करेगी ना आपको मजा आ जाएगा। एक तरफा मूव होता है, अप तो अप, डाउन तो डाउन, ठीक है ना। इतना सा काम करके हमें सबमिट करोगे आप। अब दूसरे पर चलते हैं। एक तो ये सिस्टम हो गया था फोर एडवांस्ड मदर कैंडल, अब इसको हम कर देते हैं रिमूव। अब वन प्लस इसका यूज हम लोग विद, ठीक है ना। तो अब इसको देखते हैं, एक काम करते हैं, आ, सब लोग वापस से रिज्वाइन करिए, फिर इसको जल्दी से करके इसको भी डिस्कस करेंगे क्योंकि नेक्स्ट वीक इसका भी काम होगा। तो दोनों ही प्रोजेक्ट्स आप लोगों के लिए होंगे। फटाक से रिज्वाइन कीजिए, इसको कंप्लीट करते हैं।